दोस्तों, मेरे पुराने नोटों और सिक्कों को खरीदने के लिए एक इस प्रकार का सर्टिफिकेट तैयार हो चुका है। अब मैं लॉकडाउन में भी कहीं पर भी जाकर पुराने नोटों और सिक्कों का कलेक्शन कर सकता हूं। दोस्तों, यहां पर आप देख सकते हैं इस प्रकार का red river valley coin club, मतलब ये इस प्रकार का सर्टिफिकेट है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमारा बनकर तैयार हो चुका है और मैं अब कहीं पर भी जाकर पुराने नोटों और सिक्कों का कलेक्शन कर सकता हूँ। दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं अगर आपके पास इनमें से कोई भी सिक्के हैं और आप उन्हें सेल करना चाहते हैं तो अब आप आसानी से सेल कर सकते हैं, चाहे बीस पैसे का कोई भी सिक्का है या फिर इस प्रकार के कोई भी दो रुपए के, यहाँ पर इस प्रकार के आप देख सकते हैं दो रुपए के सिक्के, एक रुपए के सिक्के, अगर आपके पास इनमें से कोई भी सिक्के पाए जाते हैं तो अब आप घर बैठे आसानी से सेल कर सकते हैं। दोस्तों, इनमें कुछ यूनिक इंडियन नोटें भी पाई जाती हैं जो आपको लाखों में अगर आप सेल करना चाहते हैं तो आप आसानी से कर सकते हैं। इसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं जो पांच सौ रुपए की और हजार रुपए की नोट जो मोदी सरकार ने बैन कर दी थी वो ही अब आपकी जो पुराने नोट और सिक्के हम खरीदते हैं। दोस्तों, इसके अलावा भी आप यहाँ पर देख सकते हैं काफी नोटें हैं और इनमें से कुछ नोट और सिक्कों का मोदी सरकार ने भी परामर्श दे दिया है कि आप कहीं पर भी जाकर पुराने सिक्कों को खरीद सकते हैं और इन सिक्कों की जो डिमांड मोदी सरकार ने अपने लिए खुद मोदी सरकार ने बताई है। दोस्तों, अगर आपके पास भी कोई भी पुराने नोट और सिक्के हैं, चाहे इस प्रकार का एक रुपए का सिक्का है या फिर इस प्रकार का इंदिरा गांधी वाला कोई भी सिक्का है या फिर इस प्रकार का कोई एक रुपए का सिक्का है या फिर इनमें से कोई भी सिक्के हैं और आप उन्हें सेल करना चाहते हैं तो दोस्तों अब आप आसानी से घर बैठे ही सेल कर सकते हैं। आपको कहीं पर भी जाने की जरूरत नहीं है दोस्तों। तो दोस्तों आपको किस प्रकार सेल करना है, साथ ही में उसकी कीमत आपको कितने रुपए मिलने वाली है और साथ ही में कुछ हमारी इस कंपनी के मेंबर्स और हमारी जो शॉप है जो पुराने नोट और सिक्कों का कलेक्शन करने के लिए लगाई गई है उसके बारे में भी दोस्तों आइए अपन विस्तार से बात कर लेते हैं। दोस्तों मेंबर्स की बात करें तो ये सारे लोग यहाँ पर आप जो देख रहे हैं ये सारे लोग अपनी ही इस कंपनी में काम कर रहे हैं और ये पुराने नोटों और सिक्कों का कलेक्शन करते हैं। दोस्तों यहाँ पर भी देख सकते हैं कुछ बुजुर्ग व्यक्ति भी यहाँ पर पुराने नोटों और सिक्कों का कलेक्शन करने के लिए लगे हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं काफी लोग हैं जो पुराने नोटों और सिक्कों का कलेक्शन करते हैं। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं ये इस प्रकार के अंकल, बूढ़े अंकल भी अपने इसी फैक्ट्री में काम करते हैं जो पुराने नोटों और सिक्कों का कलेक्शन करते हैं। यहाँ पर आप काफी लोग देख रहे हैं और साथ में दोस्तों यहाँ पर अपनी जो एग्जीबिशन शो में जो इस प्रकार की दुकानें भी लगाई गई है ये भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। दोस्तों कुछ तस्वीरें मैं आपके सामने पेश कर रहा हूं। यहाँ पर आप देख सकते हैं काफी जो हमारे पुराने नोट और सिक्कों का कलेक्शन करने के लिए बड़ी बड़ी दुकानें भी बनाई गई है जहां पर लोग जाकर आसानी से पुराने सिक्कों का कलेक्शन कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं अपने मेरे साथ विथ मेंबर भी आप यहाँ पर देख सकते हैं, हमारे ये मेंबर्स हैं और ये मैं जो खुद हूं आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा हूं। दोस्तों अगर आपके पास भी इनमें से कोई भी पुराने सिक्के या फिर कोई नोटे हैं और आप उन्हें सेल करना चाहते हैं तो दोस्तों अब आप घर पर बैठे लाखों में इन नोटों और सिक्कों को सेल कर सकते हैं। तो दोस्तों आइए बात कर लेते हैं कि आपको अपने पुराना सिक्कों को किस प्रकार सेल करना है और साथ ही में उसकी कीमत कौन-कौन से नोटों और सिक्कों के बदले में कितनी कीमत आपको घर बैठे ही मिलने वाली है उसके बारे में भी आइए दोस्तों मैं आपको विशेष जानकारी बता देता हूं। दोस्तों आज अपने सामने कुछ ऐसे ही पुराने नोट और सिक्कों की डिमांड आ चुकी है और इसी प्रकार हमारे इस यूट्यूब चैनल पर हमेशा इस प्रकार की डिमांड बताई जाती है और हम आपसे पुराने नोट और सिक्के खरीदते हैं। तो दोस्तों इसके लिए उसकी नोटिफिकेशन पाने के लिए आप अपने इस यूट्यूब चैनल को यहाँ पर आपको लाल रंग का बटन दिखाई देता है, ये बिल्कुल फ्री है, इसको प्रेस करके आप अपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और साथ ही में आपको यहाँ पर एक वीडियो को लाइक कर लेना है और उसके बाद में आपको नीचे कमेंट बॉक्स में आकर कमेंट करना है कि आपके पास कौन कौन से नोट और सिक्के हैं जिन्हें आप सेल करना चाहते हैं। दोस्तों इतना करने के बाद में आपको साथ ही में आपका जो राज्य कौन सा है और उस राज्य में आपका जिला कौन सा है वो सारी डिटेल आप हमें बता दीजिए, ताकि अगर आपके पास कोई पुराने नोट और सिक्के तो हम आपके घर पर आकर पुराने सिक्कों का कलेक्शन कर सकें। दोस्तों अब आइए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं कौन कौन से सिक्कों की कीमत अपनी इस कंपनी में कितनी मिलने वाली है, वो सारी डिटेल मैं आपको इस वीडियो में बता देता हूँ। दोस्तों उनमें से कुछ सिक्कों की बात करें तो ये सिक्के आते हैं, जिनमें से सबसे पहला सिक्का एक रुपए का माना जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक रुपये आपको यहाँ पर लिखा हुआ दिखाई दे रहा है। साथ ही में दोस्तों ये जो सिक्का है वो आपको गोल्ड कलर में दिखाई दे रहा है और यहाँ पर आप देख सकते हैं इन सिक्के के दोनों साइड गेहूँ के पौधे भी आपको दिख रहे हैं। दोस्तों इसका जो दूसरा भाग है यहाँ पर आप देख सकते हैं, यानी कि टेल भाग में आप यहाँ पर देख सकते हैं अशोक स्तंभ का चिन्ह माना जाता है, यानी कि अंकित किया हुआ होता है। साथ ही में यहाँ पर आपको एक चक्र दिखाई देता है जिनके मध्य पूरी चौबीस तीलियों का चक्र होता है। दोस्तों अगर आपके पास भी इस प्रकार का सिक्का है, चौबीस तीलियों वाला चक्र वाला एक रुपये का, साथ ही में गोल्ड कलर में है, तो आप अब इन सिक्के को घर पर बैठे ही आसानी से तीस हज़ार रुपये में सेल कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपके पास ये सिक्का पाया जाता है तो हमें कमेंट बॉक्स में आकर ज़रूर बता दीजिए कि हमारे पास ये सिक्का अवेलेबल है और हम इन्हें सेल करना चाहते हैं। इसके बाद में दोस्तों बात करते हैं अगले सिक्के की। दोस्तों अगला सिक्का जो सबसे छोटा सिक्का एक पैसा, यानी कि एक पैसे से छोटा कोई सिक्का आता नहीं है। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको दिखाई दे रहा है रुपए का सवा भाग, यानी कि एक रुपए का सवा भाग, इस प्रकार की सौ सिक्के हो तब एक रुपया बनता है। दोस्तों अगर आपके पास ये इस प्रकार का यानी कि सबसे छोटा सिक्का एक पैसे का सिक्का अगर आपके पास पाया जाता है तो दोस्तों इस सिक्के की कीमत आपको घर बैठे एक लाख रुपए दिला सकती है। दोस्तों अब ये एक पैसे का नहीं है, ये सिक्का अब एक लाख का हो चुका है, क्योंकि दोस्तों इसकी बहुत ही बड़ी डिमांड आ चुकी है। दोस्तों इसकी जो विदेशों में भी बहुत ही बड़ी डिमांड मानी जाती है। दोस्तों अगर आपके पास भी यह सिक्का पाया जाता है तो आपको अब एक लाख रुपए देने के लिए हम लोग तैयार है। अगर आपके पास ये सिक्का पाया जाता है, यानी कि सवा भाग एक रुपए का सवा भाग अगर आपके पास पाया जाता है, यानी कि एक पैसा, तो आपको एक लाख रुपए हम आपको देने के लिए तत्पर तैयार हैं। अगर आपके पास भी सिक्का अवेलेबल है तो आप हम कमेंट बॉक्स में आकर ज़रूर बता दीजिएगा। इसके बाद में दोस्तों बढ़ते हैं अगले सिक्के की ओर। दोस्तों अगला सिक्का जो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद वाला सिक्का, यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं सत्यमेव जयते भी आपको लिखा हुआ दिखाई दे रहा है और इसके जो टेल भाग में आप यहाँ पर देख सकते हैं अशोक स्तंभ का फोटो भी आपको दिखाई दे रहा है। यहाँ पर पांच रुपए का सिक्का आपको नजर आ रहा है। साथ ही में यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का फोटो भी आपको दिखाई दे रहा है और यहाँ पर भी आप देख सकते हैं लिखा हुआ आपको नजर आ रहा है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, यानी कि ये जो सिक्का है जो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की जयंती के उपलक्ष्य से, यानी कि एक सौ पच्चीसवीं जयंती जब मनाई गई थी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की, तब इस सिक्के का निर्माण किया गया था। लेकिन दोस्तों अब इन सिक्के की डिमांड बहुत ही अधिक है। अगर आपके पास ये सिक्का पाया जाता है तो आपको इसकी कीमत लाखों में मिल सकती है। तो दोस्तों आइए अगले सिक्के की भी बात कर लेते हैं।
का है रविंद्रनाथ टैगोर का सिक्का, जो 150वीं जयंती के उपलक्ष्य में बनाया गया था और जो मैंने आपको पहले सिक्का बताया था, जो राजेंद्र प्रसाद का 125वीं जयंती के उपलक्ष्य में उस सिक्का का निर्माण किया गया था। दोस्तों, अब है जो रविंद्रनाथ टैगोर वाला सिक्का, जो 150वीं जयंती के उपलक्ष्य में इस सिक्के की स्थापना की गई थी। अगर आपके पास इस प्रकार का सिक्का अवेलेबल है, यानी कि इस प्रकार का सत्यमेव जयते लिखा हुआ दोस्तों, अगर आपके पास ये सिक्का अवेलेबल है तो आपको इसकी कीमत आसानी से घर बैठे ही आसानी से इसकी कीमत चालीस हज़ार रुपये मिलने वाली है। दोस्तों, अगर आपके पास भी ये सिक्का अवेलेबल है तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में आकर ज़रूर बता दीजिएगा कि हमारे पास ये सिक्का अवेलेबल है और हम इन्हें सेल करना चाहते हैं। दोस्तों, आइए अगले सिक्के की भी बात कर लेते हैं। दोस्तों, अगला सिक्का जो आप यहाँ पर देख सकते हैं, इस प्रकार का सिक्का, यानी कि पंद्रह रुपीज़ इंडिया। आपने अभी तक नहीं सुना होगा कि पंद्रह रुपए का भी सिक्का आता है। दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं इस प्रकार का पंद्रह रुपए का सिक्का है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इन सिक्के की डिमांड हमारी इस कंपनी में और हमारे इस मेंबरों के मध्य पहली बार आई है। अगर आपके पास इस प्रकार का सिक्का यानी कि पंद्रह रुपये का सिक्का है तो मैंने इनसे पहले तो कभी भी पंद्रह रुपये का सिक्का देखा भी नहीं था, लेकिन अब जो हमारे हमारी जो इस प्रकार की विदेशों से एक प्रोफाइल आई थी जिनमें इन सिक्के का भी डिमांड बताया गया था, जिसकी कीमत बताई जा रही थी कि अगर आपके पास ये सिक्का पाया जाएगा तो हम आपको तीन लाख रुपए देंगे। इसी प्रकार दोस्तों इन जो सिक्कों में जो एक प्रोफाइल आई थी जिनमें ये सिक्का भी स्थित था। अगर आपके पास भी सिक्का अवेलेबल है तो दोस्तों इसकी कीमत आपको दो लाख नब्बे हज़ार रुपये दिए जाएंगे, यानी कि दस हज़ार रुपये हमें मिलेंगे और दो लाख दस हज़ार, दो लाख नब्बे हज़ार रुपये आपको दिए जाएंगे। और विदेशों में इसकी कीमत तीन लाख रुपये में ये सिक्का बिकने वाला है। दोस्तों अगर आपके पास भी पंद्रह रुपये का सिक्का है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में आकर ज़रूर बता दीजिए ताकि हम आपसे जल्द से जल्द खरीद सकें। दोस्तों इसके बाद में कुछ अन्य सिक्के उसके बारे में भी आइए बात कर लेते हैं। दोस्तों अगला सिक्का जो पाँच रुपये का सिक्का है, यहाँ पर आप देख सकते हैं सत्यमेव जयते और हेड में इसमें कोई भी कुछ भी लिखा हुआ, यानी कि हेड में आप देख सकते हैं पाँच रुपये और इस प्रकार की दोनों डिजाइन फूलों की डिजाइन आपको दिखाई दे रही है। और जो टेल भाग होता है यहाँ पर आप देख सकते हैं अशोक स्तंभ का चिन्ह भी होता है और सत्यमेव जयते भी लिखा हुआ होता है और भारत इंडिया भी लिखा हुआ होता है, इस प्रकार से कुछ लिखे हुए होते हैं। दोस्तों अगर आपके पास भी ये सिक्के होते हैं अवेलेबल तो दोस्तों इन सिक्के की यानी कि जो गोल्ड कलर में सिक्का है तो आपको इन जो विदेशी में जो आए एल्बम में जो इस सिक्के की स्थापना की गई है और वो बताते हैं कि इसकी कीमत हम आपको नब्बे हज़ार रुपये देने वाले हैं। इसलिए दोस्तों अगर आपके पास भी सिक्का पाया जाता है तो अस्सी हज़ार रुपये हम आपको देने वाले हैं। अगर आपके पास ये सिक्का अवेलेबल है तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में आकर ज़रूर बता दीजिएगा। अगला सिक्का दोस्तों जो Mata Vaishno Devi का सिक्का यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये इस प्रकार का Mata Vaishno Devi जी का सिक्का आपको दिखाई दे रहा है। सत्यमेव जयते भी लिखा हुआ दिखाई दे रहा है और दस रुपया भी आपको लिखा हुआ दिखाई दे रहा है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं श्री Mata Vaishno Devi श्राइन बोर्ड आपको दिखाई दे रहे हैं और यहाँ पर Mata Vaishno Devi जी का फोटो भी आपको दिखाई दे रहा है। दोस्तों अगर आपके पास भी इस प्रकार का Mata Vaishno Devi का फोटो अवेलेबल है यानी कि सिक्का अवेलेबल है तो इसमें जो विदेशों की मांग है वो एक लाख तीस हज़ार और आपको हम देने वाले हैं वो एक लाख पंद्रह हज़ार रुपये। दोस्तों अगर आपके पास भी Mata Vaishno Devi का सिक्का अवेलेबल है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में आकर ज़रूर बता दीजिएगा।
दोस्तों, अब आइए अपन बात कर लेते हैं कि अगर आपके पास ये सारे सिक्के अवेलेबल हैं और आप इन्हें सेल करना चाहते हैं तो दोस्तों अब आपको ये सारे सिक्के सेल किस प्रकार करने हैं वो मैं डिटेल बता देता हूँ। दोस्तों, अगर आपके पास ये सिक्के अवेलेबल हैं और आप इन्हें सेल करना चाहते हैं तो मैं आपको एक छोटी सी प्रोसेस बताने वाला हूँ, जहाँ पर आपको जाने के बाद में आपके नंबर देने होंगे और जैसे ही आप अपने नंबर दे देंगे तो आपके नंबर हमारे पास आ जाएंगे डायरेक्टली। और इस, इस एप्लीकेशन की स्थापना हमने और इन प्रोसेस की स्थापना हमने इसलिए की है क्योंकि कोई सिस्टर वो हो सकती है जो अपने जो मोबाइल नंबर है वो कमेंट बॉक्स में नहीं दे सकती। इसलिए दोस्तों यानी कि वो मोबाइल नंबर अपने जो कमेंट बॉक्स में दे देते हैं तो जो फालतू के लोग होते हैं वो आपसे बातचीत करते हैं और वो बोलते हैं कि हम पुराने नोट और सिक्कों को खरीदते हैं और इस प्रकार का चार्ज लगेगा नौ सौ निन्यानवे रुपये का और हम आपसे पुराने नोट और सिक्के खरीद लेंगे। और वो बोलते हैं कि हम इस यूट्यूब चैनल से हैं और हम आपके पुराने नोट और सिक्के खरीदते हैं, क्योंकि दोस्तों वो सारे लोग फेक होते हैं, वो डायरेक्टली आपसे कॉन्टेक्ट करते हैं। और अगर आपके पास भी इन, इस प्रकार का पुराने नोट और सिक्के और आप सेल करना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में अपने मोबाइल नंबर मत दीजिए, सिर्फ आपका एड्रेस दे दीजिएगा। और उसके बाद में अगर आप अपने मोबाइल नंबर देना चाहते हैं तो मैं आपको एक अलग से प्रोसेस बताने वाला हूँ। जैसे ही आप अपने मोबाइल नंबर इस प्रोसेस में दे दोगे तो डायरेक्टली आपके जो मोबाइल नंबर है वो हमारे पास आ जाएंगे और किसी के पास में जो आपके मोबाइल नंबर हैक नहीं होंगे और डायरेक्टली हमारे पास आ जाएंगे तो हम आपकी व्हाट्सअप नंबर पर हाई लिखकर भेज देंगे और आपके पास जो भी पुराने नोट और सिक्के हैं वो डायरेक्टली आपकी जो लिस्ट है वो हमें सेल कर देना, या फिर अलग अलग कोई भी सिक्के है तो उसका फोटो खींचकर भेज देना, या फिर आपके पास कोई सिक्के हैं वो हमें लिखकर भेज देना कि हमारे पास ये सिक्के अवेलेबल हैं। तो दोस्तों अगर आपके पास सिक्के पाए जाते हैं तो आप इस प्रोसेस को फॉलो जरूर कर लीजिए, ताकि मैं आपको बता दूं दोस्तों कौन सी प्रोसेस है उसके बारे में आइए अपन बात कर लेते हैं।
तो दोस्तों पुराने नोट और सिक्के बेचने के लिए और मेरे से व्हाट्सएप पर बात करने के लिए, मेरे WhatsApp number लेने के लिए आप ये वीडियो देख रहे हो। वीडियो का टाइटल आपको दिख रहा है, ये वीडियो जो आप देख रहे हो यही वीडियो, वीडियो को टाइटल के पास में तीर का निशान दिख रहा है, इस पर क्लिक करना है सिंपली। यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिल जाएगा, सिंपली दोस्तों उस पर क्लिक करना है। जैसे मैं आपको बता रहा हूँ ऐसे आपको करना है। वहां पर लिंक पे क्लिक करोगे तो आपके फोन में इस प्रकार से एक ब्राउजर ओपन हो जाएगा। सिंपली आपको यहाँ पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो प्ले स्टोर में ये ओपन हो जाएगा। इस एप्लीकेशन को सिंपली आपको डाउनलोड करना है। दोस्तों इस एप्लीकेशन में आप अपने नंबर देते हो तो आपके नंबर हमारे पास में आ जाते हैं और हम आपको व्हाट्सएप पर हाई लिख के भेज देते हैं। और फिर बाद में जैसे पीछे लोगों ने मेरे से कांटेक्ट किया है ऐसे आप भी कर सकते हैं व्हाट्सएप पर। यहाँ पर अलग-अलग लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेनी है, मैं हिंदी कर लेता हूँ, हिंदी कर ली। उसके बाद में आपके सामने इस प्रकार से ओपन होगा एप्लीकेशन। सिंपली आपको काट देना, नीचे आपको ऐसे आना है, सिर्फ फोन पे लॉगिन करना है। जैसे दिख रहा है फोन पे, फोन पे करने के बाद में आपको अपने यहाँ पर नए नंबर देने हैं। दोस्तों ध्यान रखना, यहाँ पर आपने प्रयास ये पहले भी कर रखा है, इसमें नंबर दे रखे हैं तो आपके नए नंबर देने होंगे, आपके बहन के, आपके भाई के या फिर आपके पिता के। जैसे ही नंबर दोगे तो आपके नंबर हमारे पास में आ जाएंगे, हम आपसे तुरंत संपर्क कर लेंगे। लिंक डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है, इसे डाउनलोड करो, अपने नए नंबर दो। जय हिंद।